आपको गिवन अननोन मिक्सचर दिया जाएगा। ओके, गिवन मिक्सचर आपको क्या करना है, पहले तो उसका जो है टाइप फाइंड आउट करना है। टाइप में एक वाटर सोल्यूबल है, वाटर इनसोल्यूबल है, वो देखना है। ओके, दो का मिक्सचर है, solid solid types of mixture रहेगा। ओके, दोनों भी पाउडर फॉर्म में रहेंगे, तो उनका मिक्सचर जो है वो पहले फाइंड आउट करना है कि वो सोल्यूबल है या इनसोल्यूबल है। ओके, अगर जो एक सोल्यूबल है और एक इनसोल्यूबल है, जनरली ऐसा होता है कि एक वाटर होता है, दूसरा वाटर सोल्यूबल होता है, लेकिन कभी कभी क्या होता है दोनों भी वाटर इनसोल्यूबल भी हो सकते हैं या दोनों भी वाटर सोल्यूबल भी हो सकते हैं। ओके, जब क्वांटिटी आपने जो लिया है पिंच ऑफ ली वाली है, तो pinch of that mixture if it is not mixed with the water at that times, means no proportion of that mixture is mixed with the or dissolved in the waters, at that time you can see that the both the components, okay, both the compounds of the mixtures are insoluble in water. Okay, आप उस टाइम बोल सकते हैं। तो उसको आप फिर क्या करेंगे, सेपरेशन मेथड से उसको अलग अलग कर सकते हैं। सेपरेशन मेथड कौन से केमिकल यूज कर सकते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड वहाँ पर हम जो है जनरली यूज करते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन को वहाँ पर यूज करेंगे। ओके, फिक्सिंग रिएजेंट HCl भी वहाँ पर यूज करेंगे। तो ये जो है फाइंड आउट करने के बाद उसके अंदर आपको जो है फिर नेक्स्ट स्टेप क्या रहेंगी कि फाइंड आउट करना कि वेदर वो एसिड है, बेस है, फेनॉल है, क्या है। नेक्स्ट स्टेप में आपको उस पर जाना है। ओके, तो एसिड बेस फेनॉल के लिए फिर आप जो है टेस्ट रहेंगे वो टेस्ट परफॉर्म करेंगे। जो भी एसिड बेस और फेनॉल के लिए टेस्ट है वो टेस्ट आपको करना है। तो टेस्ट से फिर आपका फाइंड आउट हो जाएगा कि जो कंटेंट है, अब जैसा कि एक्सपेरिमेंट है, ये एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किए, दोनों भी वाटर इंसोल्यूबल लिए वाले हैं। ओके, अब ये दोनों भी वाटर इंसोल्यूबल है तो एक में फेनॉल निकला है और एक में बेस निकला है। ओके, तो फेनॉल और बेस ये दो कंपोनेंट आपको वहाँ पर मिलते हैं। तो ये कंपाउंड मिक्सचर अब इसका जो है सेपरेशन करने के बाद आपको जो यील्ड मिलती है, जनरली यहाँ पे 1-1 gram of the given sample दिया वाला है। ओके, तो 1-1 ग्राम अगर जो सेपरेट आउट किए तो आपका लॉस भी हुआ थोड़ा बहुत, तो नियर अबाउट 800 से 900, जनरली तो होता है कि 900 मिलीग्राम जो होता है या फिर 0.9 ग्राम पर आपका आना चाहिए। ओके, इसमें एक्यूरेसी आपकी ज़्यादा होती है, शो होता है कि एक्यूरेसी अच्छी है। ओके, तो 0.9 ग्राम के आसपास आपका जो है आपका जो है उसके जो है सेपरेशन के बाद जो है यील्ड आना चाहिए। ओके, फिर उसको भी मेंशन करेंगे आप उसके अंदर कितनी यील्ड आई है। उसके बाद फिर नेक्स्ट करेंगे, वहाँ से फिर टेस्ट स्टार्ट करेंगे। दो स्टूडेंट हैं तो दोनों क्या करेंगे, फिर एक टाइप ए लेगा और एक स्टूडेंट टाइप ए लेके परफॉर्म करेगा, दूसरा स्टूडेंट जो है एक ग्रुप का वो टाइप बी लेकर परफॉर्म करेगा। अब जिसने टाइप ए लिया है तो वो उसके रिकॉर्ड बुक में टाइप ए लिखेगा लास्ट तक, रिजल्ट तक, और जिसने टाइप बी लिया है वो उसके रिकॉर्ड बुक में फाइनल तक, इससे आगे टाइप बी का पूरा लिखेगा टेस्ट वगैरह। यहाँ तक तो कॉमन लिखेगा, यहाँ से आगे टाइप ए वाला टाइप ए लिखेगा, टाइप बी वाला टाइप बी लिखेगा, इस तरह। तो उसमें फिर अब फर्स्ट करेंगे हम प्रीलिमिनरी टेस्ट। तो प्रीलिमिनरी टेस्ट कैसा करेंगे? प्रीलिमिनरी टेस्ट में हम सबसे पहले देखेंगे नेचर, उसका नेचर क्या है। ओके, नेचर, अब नेचर जनरली इसमें क्या रहेगा, सब सॉलिड ही रहेंगे, सॉलिड मिक्सचर है। ओके, नेचर देखने के बाद फिर नेक्स्ट स्टेप क्या समझ में आया, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट हो सकता, एसिड हो सकता, ओके, फेनॉल हो सकता, अमाइन हो सकता। तो हमारा जो कंपाउंड है, कंपाउंड के अंदर हमने देखा है कि फेनॉल है उसके अंदर। ओके, नेक्स्ट वाला जो है, नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, फिर कलर देखेंगे। अब जो सैंपल दिया हुआ रहेगा वो कलर, अभी गिवन सैंपल में उसका कलर ब्लैकिश है तो आप वहाँ पे गैस लगा सकते हैं अल्फा नेफ्थॉल। तो प्रिलिमिनरी टेस्ट के अंदर ही आपको बहुत सारी चीज़ें मालूम हो जाएंगी। ओके, टाइप के अंदर आपको समझ में आ गया कि आपके पास फेनॉल है। टाइप में क्या समझ में आ गया, एसिड, बेस, न्यूट्रल और फेनॉल, ये जो टाइप से इसमें से आपको फेनॉल मिल गया। ये बहुत बड़ी हिंट मिल गई कि आपको बाकी सारी चीज़ें छोड़ना है, सिर्फ फोकस करना है फेनॉल पर। आप प्रिलिमिनरी जब टेस्ट करेंगे, प्रिलिमिनरी टेस्ट में फोकस करना है आपको कि फेनॉल के एग्जाम्पल्स आते हैं क्या कहीं पे, फेनॉल के एग्जाम्पल कहीं पे आते हैं। जैसा कि देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पर हमने जो है कलर देखा है तो कलर कैसा आ गया, ब्लैकिश। तो यहाँ पे क्या बता दिया, अल्फा नेप्थॉल। तो अल्फा नेप्थॉल क्या हो गया, फेनॉल की कैटेगरी। तो आपको यहाँ पर हिंट मिल गई कि आपका जो कंपाउंड रहेगा वो क्या रहेगा, अल्फा नेप्थॉल में भी पॉसिबल, अल्फा नेप्थॉल फेनॉल कैटेगरी में आता है। तो आपको यहाँ से स्पीड भी मिल सकती है, हिंट मिल सकती है। ओके, प्रिलिमिनरी टेस्ट में आपको सारे हिंट मिल जाते हैं कि आपको करना क्या है, यानी जो भी गलत डायरेक्शन में आप जा रहे होंगे तो डायरेक्शन को आप जो है रोक सकते, आप प्रॉपर डायरेक्शन जा सकते। ऑर्डर, अब ऑर्डर में क्या बोले, नो पर्टिकुलर ऑर्डर। इससे क्या समझ में आया, aromatic acid, amide, carbohydrate may be present. Okay, flame test में क्या करेंगे, सूटी फ्लेम। तो सूटी फ्लेम में क्या बोलेंगे, एरोमेटिक कंपाउंड और aliphatic compound containing small proportion of the hydrogen. Example यहाँ पे दिए वाले, तो हाइड्रोकार्बन रहेगा सूटी फ्लेम होने की वजह से, एरोमेटिक कंपाउंड रहेगा या एलिफैटिक रहेगा, लेकिन उसमें हाइड्रोकार्बन रहेंगे। उसके बाद टेस्ट फॉर अनसैचुरेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर डीकलराइजेशन हो हम किसके लिए करते हैं टेस्ट, हम जनरली किसके साथ करते हैं, KMnO4 के साथ करते हैं। The reagent use for the unsaturation test is a KMnO4, potassium permanganate. तो ये क्या करता है, पोटेशियम परमैंगनेट ऑक्सीडेशन करता है, क्योंकि हमने देखा है इससे पहले CH3 का कन्वर्जन अगर जो COH में करना है तो हमने बहुत सारे टेस्ट के अंदर, रिएक्शन के अंदर हमने क्या यूज़ किया था, वहाँ पे KMnO4 use किया था। तो अनसैचुरेशन का अगर जो है, ओके, अनसैचुरेशन वहाँ पर क्रिएट है तो वहाँ पर उसका जो है रिएक्शन फास्ट होती है। तो अब यहाँ पे अगर अनसैचुरेशन रहा, ओके, क्या बताएंगे फिर, decolorization of the KMnO4, KMnO4 का डीकलराइजेशन होगा, जो KMnO4 का कलर था वो कलर क्या हो जाएगा वहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो हम यहाँ पे गेस करेंगे कि यहाँ पे अनसैचुरेटेड और इजीली ऑक्सीडाइजेबल कंपाउंड प्रेजेंट है। इस तरह से हम जो है प्रीलिमिनरी टेस्ट से भी बहुत सारी चीज़ों का गेस हम यहाँ पर लगा सकते हैं। अब उसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में कहाँ की जो स्टेप है क्या करेंगे फिर नेक्स्ट वाला, अब हमको क्या करना है, फिर एलिमेंट कौन कौन से प्रेजेंट है देखना है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट यहाँ पर हम जो देखते हैं हमेशा वो होता है नाइट्रोजन, सल्फर और हैलोजन। ये तीन फैमिली के हम जो यहाँ पे क्या देखते हैं, एलिमेंट देखते हैं। तो उसके लिए फिर सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट आपको तैयार करना पड़ता है। तो सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट कैसा तैयार करते हैं, किसी को पता है? हेलो, सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट में हम क्या करते हैं, फ्यूजन ट्यूब लेते हैं। ओके, फ्यूजन ट्यूब के अंदर हम जो है स्मॉल क्वांटिटी में सोडियम मेटल लेते हैं। ओके, सोडियम मेटल को थोड़ा सा हीट करते हैं रेड हॉट हुए तक, तो हल्का सा हीट करते हैं, उसका कलर चेंज हुआ, फिर उसके अंदर कंपाउंड डालते हैं, गिवन कंपाउंड जो है डालने के बाद वापस से उसको हीट करते हैं रेड हॉट हुए तक।
और उसके बाद फिर उसको जो है वाटर चाइना डिश है उसमें वाटर लेते हैं, उसमें उसको डालकर क्रश कर देते हैं। क्रश करने के बाद फिर उसको वापस से हीट करते हैं और वो हीट करने के बाद उसके अंदर जो है क्वांटिटी उसकी 1/4 कम क्या है 3/4 होए तक हम उसको हीट करते हैं। तो हीट करने के बाद कॉन्सेंट्रेटेड उसका जो है सॉल्यूशन तैयार हो जाता है। फिर वो एज अ सैंपल हम यूज ट्रीट करते हैं रिएक्शन करने के लिए। तो उसमें पहला जो करेंगे फिर हम सोडियम फ्यूजन टेस्ट करेंगे, सॉरी नाइट्रोजन में क्या करेंगे, हमने यूज लिया है वो फिल्ट्रेट को यूज करेंगे फ्रेशली प्रिपेयर्ड FeSO4 solution के साथ उसको ट्रीट करेंगे, उसको बॉईल करेंगे, कूल करेंगे। यहाँ पे कलर चेंज अगर जो दिखता है, no green colour solution, green colour solution दिखता है तो हम समझते हैं कि यहाँ पे नाइट्रोजन प्रेजेंट है, लेकिन नो ग्रीन कलर सॉल्यूशन तो यहाँ पे नाइट्रोजन क्या हो जाएगा, एब्सेंट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट टेस्ट, इसके अंदर भी क्या करते हैं, फिल्ट्रेट का 2 ड्रॉप लेते हैं, उसकी रिएक्शन करते हैं एसिटिक एसिड के साथ और लीड एसीटेट सॉल्यूशन के साथ, एसिटिक एसिड और लीड एसीटेट सॉल्यूशन के साथ उसकी रिएक्शन करते हैं। तो यहाँ पर भी हमको क्या मिलता है, फिर अगर जो ब्लैक पीपीटी मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो हम सल्फर एब्सेंट बोलकर यहाँ पर बोलते हैं। उसके बाद हैलोजन टेस्ट करते हैं। जनरली हैलोजन जो है एब्सेंट ही होता है हमारे टेस्ट के अंदर, लेकिन हैलोजन टेस्ट के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, हैलोजन टेस्ट के अंदर हम जो है सैंपल फिल्ट्रेट जो है इसकी रिएक्शन करते हैं HNO3 के साथ, ओके, और सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 solution हम थोड़ा सा यूज़ करते हैं। तो थिक वाइट कलर प्रेसिपिटेट तैयार हुआ तो हैलोजन प्रेजेंट रहता है, वो अदरवाइज it is a absent. अब यहाँ तक हो गया डिटेक्शन ऑफ एलिमेंट, इसमें एक भी नहीं मिला, नाइट्रोजन भी नहीं मिला, सल्फर भी नहीं मिला और हैलोजन भी नहीं मिला। अब उसके फंक्शनल ग्रुप की टेस्ट करेंगे। अभी हिंट तो हमको पहले से ही मिली थी कि अल्फा नेफ्थॉल वहाँ पे दिख रहा था, तो हम फाइनलाइज करेंगे, उसकी टेस्ट करेंगे तो वहाँ पर हमको रिजल्ट मिल गया। इसमें हम क्या कर रहे हैं, कंपाउंड के रिएक्शन वाटर के साथ कर रहे हैं और अल्कोहलिक Fe solution FeCl3 solution को ऐड किए थे। वहाँ पर व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ तो हमने कंफर्म किया कि ये क्या है, अल्फा नेफ्थॉल है। अब उसके बाद कंफर्मेटरी टेस्ट करेंगे इसी की, ओके, और उसके बाद फिर हम रिजल्ट लिख देंगे। तो रिजल्ट में क्या लिखेंगे बाद में, उसके बाद मेल्टिंग पॉइंट लेंगे। मेल्टिंग पॉइंट लेने के बाद हम कंफर्म हो जाएंगे हमको कि ये अल्फा नेफ्थॉल ही है। तो रिजल्ट लिखते वक्त कंपाउंड ए कंपाउंड बी का दोनों का भी यील्ड लिखना पड़ता है और मेल्टिंग पॉइंट लिखना पड़ता है। फिर आपका जो कंपाउंड आपने परफॉर्म किया है आइडेंटिफाइड कंपाउंड, उसका डिटेल लिखना है। उसमें आपका यील्ड लिखना है, एलिमेंट डिटेक्टेड लिखना है, फंक्शनल ग्रुप लिखना है, फिजिकल कांस्टेंट लिखना है और उसका स्ट्रक्चर लिखना है। तो इस तरह से आपको ये प्रैक्टिकल पूरी तरह से।